Hi friends, welcome back to this channel. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि आज शाम पाँच बजे तक आपका b.ed 3rd round counselling का Seat Allotment letter जो है वो जारी होने वाला था, लेकिन अभी जो है वो आपका सात से ज़्यादा टाइम हो चुका है और अभी तक जो है वो Seat Allotment letter जारी नहीं किया गया है। ठीक है, स्टूडेंट जो है वो लगातार परेशान हो रहे हैं और लगातार जो है मैसेज पे मैसेज करके हमसे पूछे जा रहे हैं कि Seat Allotment letter आया या फिर नहीं आया। ग्रुप में एक दो स्टूडेंट ने झूठ का ये भी बता दिया कि उनका जो है वो Seat Allotment letter आ गया है, लेकिन उन्हें जो है वो Seat Allotment letter आया या नहीं आया ये भी उन्हें जो है वो देखने शायद नहीं आता है। ठीक है, वहाँ पे मैंने जो है वो उन लोगों से स्क्रीनशॉट भी मांगा, लेकिन वे लोग जो है वो नहीं दे पाए। तो एक्चुअली जो है वो यहाँ पे हम आपको बता दें कि देखिए आपके सामने हम यहाँ पे चेक करते हैं एक दो ऐसे स्टूडेंट का जिनका रैंक जो है वो कम है, ठीक है, और जिन्होंने थर्ड राउंड counselling में पार्टिसिपेट किया है। देखिए यहाँ पे हम कैंडिडेट्स सिलेक्शन स्टेटस पे क्लिक करके यहाँ पे कुछ रोल नंबर जो है वो हम आपको टाइप करके दिखाते हैं और इनका counselling जो है वो मैंने खुद किया था थर्ड राउंड counselling का। इनका स्टेटस अगर चेक करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कोई भी कॉलेज जो है वो सीट अलॉट नहीं किया गया। इनका रैंक आप देख सकते हो कि फोर्टीन थाउजेंड के करीब है, इतना कम रैंक है और इनको जो है वो ओबीसी से बिलोंग करते तो इनको तो कॉलेज मिल जाना चाहिए था अगर थर्ड राउंड counselling का रिजल्ट आया है तो। तो यहाँ पे कोई भी कॉलेज नहीं मिला है या पिछले वाला जो है वो अपडेट किया गया है। हालांकि वेबसाइट में कुछ अपडेट किया गया है, जैसे कि यहाँ पे सेकंड counselling के तहत इन्होंने जो है वो कॉलेज को स्किप किया था, वो भी यहाँ पे मेंशन किया गया है कि देखिए सेकंड राउंड के counselling जो है वो में इन्होंने एडमिशन नहीं लिया था, उस कारण इनका जो है एडमिशन यहाँ पे रद्द कर दिया गया है। इसी तरह यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने बहुत सारे स्टूडेंट का चेक किया, यहाँ पे बारीकी से जो है वो आप लोग रोल नंबर चेकआउट कर सकते हो, ये देखिए, लेकिन यहाँ पे किसी का जो है वो रिजल्ट नहीं आया है। ठीक है, तो इससे यही पता चलता है कि अभी तक जो है वो Seat Allotment letter जारी नहीं किया गया है। तो आप लोग जो है वो ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, ज़्यादा जो है वो पैनिक मत होइए। जैसे ही यहाँ पे Seat Allotment letter आएगा हम आपको खुद जो है वो ग्रुप के माध्यम से और टेलीग्राम चैनल के माध्यम से जो है वो इन्फॉर्म कर देंगे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो है वो वेबसाइट में लगातार काम चल रहा है। हालांकि बहुत कुछ बदलाव किया गया है, जैसे कि प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट को लेकर कि पहले जो है वो यहाँ पे जो प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट था वहाँ पे केवल ये दिखाया जा रहा था कि फर्स्ट राउंड counselling के तहत जिन्होंने एडमिशन लिया है प्लस सेकेंड राउंड में जिसका जिसका सीट अलॉट किया गया था उनका यहाँ पे दिखाया जा रहा था। लेकिन अब जो है प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट को थोड़ा सा अपडेट किया गया है और इसमें अब जो है वो केवल वही स्टूडेंट का नाम दिखा रहा है जो एडमिशन जो है वो ले चुके हैं और बहुत जल्द अभी जो है वो उन सभी स्टूडेंट का नाम वहाँ पे ऐड कर दिया जाएगा जिनका नाम जो है वो थर्ड लिस्ट में आएगा। तो लगातार जो है वो यहाँ पे डाटा को अपलोड किया जा रहा है। दोस्तों, हो सकता है कि आज जो है वो आपका Seat Allotment letter नहीं जारी किया जाए, कोई भी टेक्निकल इशू होने के कारण जो है वो नहीं जारी किया जा सकता है, लेकिन कल जो है वो सुबह दस बजे तक जो है वो आपका गारंटेड है कि Seat Allotment letter जो है वो जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, तो आप लोग जो है वो ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, जैसे ही कोई अपडेट आएगा हम आपको जो है इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बीएड से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है हम आपको इस चैनल के माध्यम से इन्फॉर्म करते हैं।